तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Explain4u में। तो आज हम सॉल्व करने वाले हैं Class 10th का एक वेरी इंपॉर्टेंट question, जहां पर क्वेश्चन हमने उठाया है एक्सरसाइज 4.2 से। 4.2 का क्वेश्चन 2 का सेकंड वाला क्वेश्चन है ये, जहां पर क्वेश्चन हमें दिया है k का ऐसा मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए समीकरण, यहाँ पर हमारे पास एक इक्वेशन दी गई है k x into x minus two plus six is equals to zero, इसके मूल बराबर हों। ठीक है, हमें equal roots के लिए इस इक्वेशन में k का मान निकालना है, यानी हमें equal roots की condition लगानी है, मूल बराबर होने की condition लगानी है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, लिखेंगे इसका सॉल्यूशन। ठीक है, यहाँ पर हम लिख देते हैं सॉल्यूशन, और यहाँ पर हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो इक्वेशन दिया है ना उसी को गिवन इक्वेशन बोल के लिखेंगे, क्योंकि भैया एग्जाम में जाएंगे और लिखेंगे दिया है। ठीक है, जो दिया है वो तो हम लिखेंगे ही। तो यहाँ पर हम एग्जाम में जाएंगे, सॉल्यूशन लिखेंगे और लिखेंगे दिया है। तो दिया हमें क्या है, एक इक्वेशन दी है और एक condition दी है। तो condition हम आगे लगाएंगे, तो पहले तो हम इक्वेशन लिख देते हैं। इक्वेशन क्या है, इक्वेशन है आपकी के एक्स ब्रैकेट में x minus two plus six is equals to zero, ये आपको दिया है। ठीक है, अब आपको करना क्या है, सबसे पहले इस इक्वेशन को देखना है कि ये इक्वेशन वर्ग समीकरण है या नहीं, यानी quadratic equation का फॉर्म है या नहीं। quadratic equation का सामान्य स्वरूप कैसा होता है, वो होता है a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो। इस टाइप में दिखता है quadratic equation, लेकिन ये जो है ना, ये quadratic equation नहीं दिख रहा है। तो सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, ये जो के एक्स है ना, ब्रैकेट के बाहर जो के एक्स है, इसका हमें ब्रैकेट के अंदर जो भी कंपोनेंट्स हैं इनमें गुणा करना पड़ेगा। तो के एक्स का एक्स में गुणा करेंगे तो देखिए क्या होगा, के तो के ही रहेगा, एक्स का एक्स में होगा तो क्या होगा, पावर्स ऐड हो जाएगी, एक्स स्क्वायर हो जाएगा। अब के एक्स का माइनस टू में होगा तो हो जाएगा माइनस का टू के एक्स। ठीक है, माइनस का टू और के एक्स का मल्टीप्लाई होगा तो माइनस का टू के एक्स हो जाएगा, प्लस सिक्स वैसा का वैसा ही, इज इक्वल्स टू ज़ीरो भी वैसा का वैसा ही। अब देखिए हमारा quadratic equation का फॉर्म जो है सपोर्ट कर रहा है क्या, हाँ बिल्कुल इसको सेटिस्फाइड कर रहा है। अब हमें क्या करना है, हमने इक्वेशन तो निकाल दिया है, अब हमें ए बी सी की वैल्यूज़ निकालनी है। तो हम क्या करेंगे, ये जो समीकरण है ना, तो हम ये लिखेंगे समीकरण की तुलना वर्ग समीकरण, समीकरण की तुलना वर्ग समीकरण। क्या होता है आपका वर्ग समीकरण, होता है a x square plus b x plus c बराबर ज़ीरो। इससे करने पर, ठीक है, इससे करने पर हम तुलना क्यों कर रहे हैं अभी आप समझ जाएंगे। तुलना करते हैं तो एक्स स्क्वायर के आगे जो है ना ए है, तो यहाँ देखेंगे इससे तुलना कर रहे हैं ना इस वाले इक्वेशन से, तो एक्स स्क्वायर के आगे क्या है भैया, के है, यानी कि ए की वैल्यू क्या हो गई, के हो गई। तो यहाँ लिख देंगे a is equals to k, a की वैल्यू के हो गई, कॉमा X के जो पास में है वो b है, तो यहाँ पर देखिए x के पास में क्या है ऊपर वाले इक्वेशन में माइनस का टू के, तो x के पास में b है और यहाँ पर x के पास में है माइनस का टू के, यानी b की वैल्यू क्या हो गई माइनस का टू के, ठीक है। तो b की वैल्यू हो गई माइनस का टू के, यानी b की वैल्यू है माइनस टू के, ठीक है। अब c एक ऐसा नंबर है जिसके पास x का वेरिएबल है ही नहीं, तो ऊपर देखेंगे इक्वेशन में ये रहा प्लस का सिक्स, इसके पास कोई सा भी x है ही नहीं, तो c की वैल्यू क्या हो गई सिक्स। तो कॉमा करके c की जो वैल्यू है, तो कॉमा करके c की वैल्यू जो है हम सिक्स रख देते हैं। अब, अब यहाँ से आपकी मेन बात चालू हुई कि हमें क्या कहा गया है, k का ऐसा मान ज्ञात कीजिए जिसके लिए ये जो इक्वेशन दिया है इसके मूल बराबर हों। तो मूल बराबर होने की कंडीशन आपको याद होनी चाहिए। तो हम यहाँ लिखेंगे समीकरण के मूल क्या है, बराबर हैं, बराबर हैं। तो, तो कंडीशन क्या लगेगी, तो आपको कंडीशन याद होनी चाहिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट कंडीशन है मूल बराबर होने की, equal roots की, वो होती है अगर b square minus four A C जो है ना वो ज़ीरो के इक्वल होता है। तो ये जो कंडीशन है b square minus four A C is equal to zero, ये है मूल बराबर होने की कंडीशन, मूल समान होने की कंडीशन। अब आप बोलोगे इस कंडीशन का करना क्या है, तो ये जो कंडीशन हमने लिख दी है ना मूल बराबर होने की, इसको जो है ए बी सी की वैल्यू यहाँ से पुट करना है आपको इस इक्वेशन में। तो करते हैं बी स्क्वायर, ठीक है, बी स्क्वायर। अब बी की जगह पे क्या दिया है, बी की जगह पे दिया है माइनस का टू के, तो हम यहाँ क्या लिखेंगे माइनस का टू के का होल स्क्वायर। हमने कुछ नहीं करा, बी स्क्वायर को बी स्क्वायर ही रहने दिया है, बस बी की वैल्यू जो है यहाँ हमने जो तुलना करी थी तो ए बी सी की वैल्यूज़ निकाली थी ना, वो हम यहाँ पर पुट कर रहे हैं। तो बी की वैल्यू रख दी माइनस का टू के और यहाँ पर स्क्वायर लगा था तो स्क्वायर वैसा का वैसा ही, माइनस फोर ए सी, ठीक है, तो फोर को तो हम फोर लिख देते हैं, ए और सी के बीच में कोई चिन्ह नहीं तो हम गुणा मान लेते हैं, गुणा का चिन्ह होता है। अब फोर तो हमने लिख दिया, ए की वैल्यू हमें पुट करनी है तो ए की वैल्यू है के, ठीक है, तो ए की वैल्यू हम के पुट कर देते हैं इंटू, अब सी भी है, सी की जगह पे सिक्स है तो सिक्स रख देते हैं बराबर ज़ीरो, वैसा का वैसा ही। अब हमें क्या करना है, देखिए माइनस का स्क्वायर करेंगे आप तो क्या होता है, माइनस का माइनस में गुणा करेंगे तो माइनस माइनस प्लस होता है, ये तो आपको कॉमन सेंस की बात है, पता ही होगा। तो यहाँ पर देखिए माइनस का स्क्वायर करा तो वो डेफिनेटली प्लस हो गया, ठीक है, तो वो उस प्लस को तो अब हम हटा देते हैं। अब टू का स्क्वायर कर देते हैं तो टू का स्क्वायर होता है फोर, और के का स्क्वायर पता है कि के स्क्वायर होता है। अगर यहाँ वाई का स्क्वायर होता तो वाई स्क्वायर होता, जेड का स्क्वायर होता तो जेड स्क्वायर होता, तो सिंपली सा के का स्क्वायर करना था तो के स्क्वायर हो गया। अब माइनस वैसा का वैसा ही। अब देखिए चार के और सिक्स इन तीनों का इंटू करना है, तो चार के का गुणा करेंगे तो चार के हो जाएगा, और चार के का छः में गुणा करेंगे तो चार छंग चौबीस के हो जाएगा, ट्वेंटी फोर के, ठीक है, इज इक्वल्स टू ज़ीरो। अब जो है मेरे पास यहाँ पर जगह कम है तो इस स्टेटमेंट को मैं थोड़ा साइड में यहाँ पर लिख लूँगा, ठीक है। तो हमारे पास लास्ट स्टेटमेंट आया है, Four k square minus twenty four k is equals to zero. हमने क्या करा, ये जो condition थी ना equal roots की, मूल बराबर होने की, यहाँ पर हमने ए बी सी की वैल्यू रखी है तो हमने सॉल्व करने पे ये इक्वेशन मिला है। अब यहाँ देखिए हमें करना क्या है, चार जो है चार के पहाड़े में भी आता है और चौबीस भी चार के पहाड़े में आता है और दोनों ही टर्म्स के पास में के भी है, यानी सिंगल के तो दोनों के पास है ही मिनिमम, ठीक है। तो फोर के टेबल को यहाँ कॉमन ले लेते हैं और साथ में दोनों ही टर्म में के भी है तो के को भी कॉमन ले लेते हैं। तो आप देखिए फोर के हमने कॉमन ले लिया तो यहाँ पर फोर के स्क्वायर था तो सिंगल के बचा क्योंकि फोर के कॉमन ले लिया है, माइनस वैसा का वैसा ही। अब देखिए फोर के टेबल में ट्वेंटी फोर कितनी बार में आता है, चार छंग होता है चौबीस, तो छः बचा है यहाँ पर, और के तो हमने बाहर कॉमन लिया ही था तो के माइनस सिक्स बचा इज इक्वल्स टू ज़ीरो। हमने इस स्टेटमेंट में करा कुछ नहीं, फोर के जो है कॉमन ले लिया तो फोर के को कॉमन निकाला, ये दोनों टर्म्स में फोर के से डिवाइड देने पर जो भी बचा वो यहाँ ब्रैकेट में लिख दिया है। अब फोर के भी ज़ीरो के इक्वल है, फोर के भी ज़ीरो के इक्वल है और के माइनस सिक्स भी ज़ीरो के इक्वल है, तो दोनों टर्म्स को हम यहाँ पर लिख लेते हैं। क्या four k is equals to zero और k minus six is equals to zero. अब देखिए यहाँ पर के के इंटू में फोर है तो के की वैल्यू क्या हो गई, ज़ीरो डिवाइडेड बाय फोर, यानी कि के की वैल्यू तो ज़ीरो हो गई, ठीक है, यानी इस साइड के की वैल्यू निकली तो ज़ीरो निकली। और यहाँ पर देखिए माइनस का सिक्स है तो उधर जाके क्या हो जाएगा, प्लस का सिक्स, यानी के की वैल्यू सिक्स आई है। तो ये रहे वो के के मान जिनके लिए समीकरण के मूल क्या हैं, बराबर हैं। तो यहाँ पर जगह नहीं है इसलिए मैं लिख नहीं रहा हूँ, आप लिख सकते हैं उत्तर में, उत्तर में आप लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, अतः k बराबर ज़ीरो कॉमा छः के लिए समीकरण के मूल बराबर होंगे। तो अगर video अगर अच्छी लगी तो video को लाइक कर देना, चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर देना। मैथमेटिक्स से जुड़े ऐसे ही कंटेंट हम अपने चैनल पर लाते रहते हैं। तो अगर video अच्छी लगी तो कमेंट भी ज़रूर कर देना, क्योंकि आपकी कमेंट्स ही देख के हमें आगे वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। तो चैनल पर नए हो तो चैनल को subscribe कर देना और video अच्छी लगी तो video को एक लाइक तो कर ही देना। तो फिलहाल के लिए इस video में इतना ही। आप चाहें तो इस क्वेश्चन का जो है स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये रहा आपके सामने वो क्वेश्चन जिसको हमने आज सॉल्व किया है। तो आगे भी ऐसे ही कंटेंट हम आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you so much video को पूरा देखने के लिए।